अस्सलाम वालेकुम। सिस्को Firepower, ठीक है, लेक्चर नंबर फाइव। चल भाई, ठीक है, तो हमने सिम टेक्नोलॉजीज़ पढ़ ली, ठीक है, बी वाई ओ डी देख लिया, एंटी मैलवेयर प्रोटेक्शन देख लिया, ये cloud and virtual network technologies already हम लोग कवर कर चुके हैं, जिसमें हमने आयरन पोर्ट की अप्लाइंसेज देखी थी, क्लाउड बेस्ड सर्विसेज देखी थी, तो मेरे ख्याल में इस चीज़ को भी मैं ऑलरेडी टिक कर सकता हूँ। अब हम देखने लगे Cisco power Firepower next generation I P S, N G I P S उसे कहते हैं, ठीक है। I P S का सिंबल नॉर्मली यूँ होता है, ठीक है, और I P S को आपको पता है डिप्लॉयमेंट मोड टू है, वन is called inline, जिसमें पैकेट के रास्ते में पड़ी हुई होती है, ठीक है, और वहीं पे शन करके और ट्रैफिक को ब्लॉक कर सकती है। और एक जो सा है I D S mode होता है कि साइड में बैठी होती है और स्निफ कर रही होती है, ठीक है। और डिपेंडिंग अपॉन the situation इसको सजेस्ट करती है कहाँ कहाँ पे अप्लाई किया जाए, यानी ये host based intrusion prevention system है, ठीक है, जिस तरह एम्प की हम बात कर रहे थे पहले, ठीक है। अब ये तो थोड़ी पुरानी डायग्राम है, सिस्को सेफ नेटवर्क जिसे हम कहते थे, सिस्को सेफ डायग्राम, अगर आप गूगल करेंगे ना तो आपको मिल जाएगी, सिक्योरिटी की डायग्राम है, ठीक है। तो डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन आप कहाँ कहाँ डिप्लॉय करते हैं। नॉर्मली आप ये पेरीमीटर पे फायरवॉल के बाहर लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा फॉल्स पॉजिटिव आएंगे, फायरवॉल के अंदर लगाएंगे, बिहाइंड द फायरवॉल लगाएंगे तो कम आएंगे, मगर वो ब्लॉक करेंगे। और आउटसाइड पे नॉर्मली आईडीएस मोड में रखते हैं। आईडीएस आईपीएस के डिफरेंस आपको पता है, डिटेक्शन सिस्टम है, प्रोटेक्शन सिस्टम है, दोनों एक ही चीज़ है, way of deployment of IPS है, ठीक है। तो नेक्स्ट जनरेशन आईपीएस क्या, सिस्को के पुराने आईपीएस और फोर थाउजेंड सीरीज वगैरह चल रहे थे, तो सिस्को ने जी दो हज़ार तेरह के अंदर Sourcefire की एक्विजिशन की। Sourcefire एक प्रोडक्ट थी, ठीक है, और Sourcefire की एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट जो थी कंपनी थी, Sourcefire की एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट जो सी थी वो Snort थी, और एक प्रोडक्ट थी एम। तो सिस्को इन दोनों एक्विजिशन में इंटरेस्टेड थी, और सिस्को की टॉप एक्विजिशन में नंबर नाइन पे थी मेरे ख्याल में, ये सिस्को की नौवीं मोस्ट एक्सपेंसिव एक्विजिशन थी, ठीक है। तो Snort का क्विक क्विक ओवरव्यू, ठीक है, Snort Sourcefire की आईपीएस प्रोडक्ट है, ठीक है, Sourcefire की Sourcefire की प्रोडक्ट है which is called Snort, एक छोटे से पिगी से रिप्रेजेंट की जाती है। अब ये सिस्को के पास आ गई और सिस्को ने उसका नाम Firepower दे दिया, ठीक है। तो मैंने कहा ये क्विक रिव्यू दे दे क्योंकि सिस्को ने आपके आपको इसके बारे में कुछ नहीं बताया हुआ है, ठीक है। Snort based in IDS appliance थी, ठीक है, ये दो हज़ार एक के अंदर थी, ठीक है। गीगाबिट इंट्रूजन डिटेक्शन कैपेबिलिटी देते थे ये लोग, ठीक है। कम्युनिटी ने बड़े रूल बनाए थे, बहुत बेस्ट थी, लिनक्स के अंदर भी इंस्टॉल हो जाती थी सारा कुछ। इनलाइन इंट्रूजन प्रिवेंशन दी, मल्टी गीगाबिट आईपीएस सपोर्ट दी, ऑटोमेटेड इंपैक्ट असेसमेंट करती थी ये, ठीक है। रियल टाइम आरएनए जिसे ये लोग, इन्होंने आरएनए बहुत किया था, ठीक है। Real time network and awareness थी कि इसे कॉन्टेक्स्ट का अंदाज़ा होता था कि अच्छा जी ये आया पैकेट, ये इस सर्वर को हिट किया, ये सर्वर के अंदर क्या लिमिटेशन थी, इसकी सिक्योरिटी प्रोफाइल क्या है, ये कितना क्रिटिकल सर्वर है, इस नेटवर्क से ये फाइल मूव होके कहाँ से कहाँ जा रही है, तो ये सारी सारी चीज़ें थी। दो हज़ार सात के अंदर उन्होंने रियल टाइम यूज़र अवेयरनेस भी डाल दी कि भाई अब कौन सा यूज़र कहाँ पे लॉगिन हुआ हुआ है, ठीक है। Management of and physical and virtual IPS sensors भी बना दिए, twenty G B P S I P S and S S L based I P S appliance भी दे दी। और इसके बाद इन्होंने Firepower ट्रेडमार्क सीरीज़ निकाल दी, सेवन थाउजेंड एट एट थाउजेंड जो चालीस जी बी पी एस की I P S देती थी। इसमें स्टैकिंग वाइज टेक्नोलॉजी थी, ठीक है।
और ये अब इधर इस जगह पे ना 2012 में next gen I next gen IPS, ठीक है, application control, fire AMP, AMP for fire power type की टेक्नोलॉजीज निकाल दी, जो एम्प अभी हम पीछे पड़ चुके हैं। इसीलिए मैंने इस इस लेक्चर को इधर प्लेस किया ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि अब सिस्को का इंटरेस्ट बनना शुरू हो गया। सिस्को ने कहा यार अब this looks very interesting, let's let's go for this company. So AMP appliance, geo location, device, network file trajectory, ये जो मैंने अभी फाइल ट्रेजेक्टरी की बात की थी कि फाइल आपके नेटवर्क में आ गई, अब आप देख रहे हैं कि जो सा है ईस्ट टू वेस्ट ट्रैफिक किस तरह ट्रैवल करी है, कौन कौन सी मशीन्स पे गई फाइल, कहाँ कहाँ पे उसने हिट किया इस फाइल ने, तो ये तमाम चीज़ें जो है इसके अंदर आ गई। 2013 में सिस्को ने इसे एक्वायर कर लिया, ठीक है। तो ये Snort कुछ इस तरह की चीज़ है, ठीक है। Firepower फिजिकल अप्लायंस कुछ इस तरह की नज़र आती है, ठीक है। Firepower और इस इसको Cisco next generation IPS technology के नाम पे भी सेल करती है। सिस्को ने जो अपनी एग्जिस्टिंग फायरवॉल्स है उसके अंदर ही Firepower निकाल दी है, ठीक है। तो ये सारे का सारा बॉक्स घुस के अंदर इसके अंदर आ जाता है, ठीक है। तो Firepower तीन चार चीज़ों में मिलती है। Firepower अप्लायंस जो कि फिजिकल अप्लायंस है, ठीक है। Virtual next generation IPS for VMware, VMware के अंदर आ जाती है। Fire ASA with Fire power, और इसके बाद एक चीज़ जो सी है which is called Firesight management center, ठीक है। मैनेजमेंट सेंटर एक सर्वर होता है, वर्चुअल भी हो सकता है, फिजिकल भी हो सकता है, और उससे आप ये तमाम अपने नेटवर्क में लगी हुई आईपीएस अप्लायंसेस को मैनेज कर सकते हो, ठीक है। पर्सनली एक साल पहले तक 2016 तक, 2015-16 तक जब सिस्को की ये Firepower प्रोडक्ट को कोई भी देखता था तो बहुत अनहैप्पी था। सिस्को खुद भी मानती है, मैंने सिस्को से खुद डायरेक्ट भी बात की थी, ठीक है। जब एग्जैक्ट मीटिंग्स होती हैं सिस्को के साथ, जब सिस्को आपकी कंपनी के एग्जैक्ट्स को बुलाती है और आपको प्रेजेंट करती है हमारे पास न्यू प्रोडक्ट, तो हमने Firepower का डेमो भी किया था और और भी काफ़ी सारी प्रोडक्ट्स की थी। तो जो टेक टीम थी was not happy with this deployment at all, क्योंकि उनको उनको समझ नहीं आती थी इंटरफेस कैसा, बड़ा अजीबो गरीब सा इंटरफेस था। उस टीम को ट्रेनिंग पे भी भेजा, ट्रेनिंग ट्रेनर्स भी हर बंदा पीट रहा था। मगर अब मेरे ख्याल में सिस्को ने कुछ इंप्रूवमेंट करनी शुरू की है। It's not it's not hundred percent perfect, but fire power के पीछे पावर किस चीज़ की है? Snort की। This is the power behind it. ये बड़ा सेंस, बहुत बहुत कैपेबल टूल है। It's the market leader. Gartner की दस साल की, पाँच साल की रिपोर्ट से आके देखिए, Snort is always on the top, ठीक है। और जिस तरह सिस्को की एक्विजिशन हुई तो Snort की जगह वो वहाँ पे Sourcefire की जगह जो है सिस्को आ गया। तो बहुत पावरफुल प्रोडक्ट है, बहुत कैपेबल प्रोडक्ट है, मगर मेरे ख्याल में जो सिस्को की handling with this product was not brilliant. तो मेरे अब वो लोग सीरियस होना शुरू हुए हैं, देखते हैं कब तक सीरियस होते हैं, मगर इसे interesting product to work with, ठीक है। ये Firesight मैनेजमेंट सेंटर का डैशबोर्ड है, ठीक है, कि Firesight सेंटर डैशबोर्ड जो है ना, इसके अंदर आप एम्प का मॉड्यूल भी लगा सकते हैं। इसमें लाइसेंसेस थोड़ी वियर्ड किस्म की है, ठीक है। तो ये नंबर ऑफ थ्रेट्स आपको बता रहा है, indicators of compromise by host, ठीक है, कि new indicators of compromise over the time, कितने botnets, malware, open proxy, phishing emails आए हैं, ओपन रिले ट्रैफिक कितनी है, कितने ट्रैफिक को मैंने ब्लॉक किया है, ठीक है। ये नॉर्मल ट्रैफिक है, ये इंट्रूजन इवेंट्स हैं। अब इनमें से कितनों को आपने शन करना है डिपेंड करता है, मेरे ख्याल में जीरो वन टू को मेरे ख्याल में वो शन करता है, ठीक है। और ये मेलवेयर थ्रेट्स हैं, कौन कौन से मेलवेयर्स आए हैं आपके पास, ठीक है। ये एक बेसिक 5000 फुट व्यू है Firesight मैनेजर सेंटर का।
इसके अंदर बहुत सारे काम होते हैं, ठीक है। ये आप यहाँ पे देख रहे हैं फायर एम भी ऐड हो सकता है, ठीक है, मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स ऐड हो सकते हैं, लाइसेंसेज आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, जियो लोकेशन बेस पे फायर आईपीएस ब्लॉक कर सकते हैं, ठीक है ना। आप कहीं चाइना से ट्रैफिक ना आए मेरे पास ईमेल सर्वर पे तो आप ये ब्लॉक कर सकते हैं, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें हैं और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि कभी कभी आपका जो पैकेट है वो भी कैप्चर कर सकती है, ठीक है, ऑफ एनी इंट्रूजन इवेंट, उस पैकेट के आप फिर पी कैप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। Sourcefire ने एक टर्म निकाली थी जब Sourcefire Sourcefire थी, सिस्को Sourcefire नहीं थी, ठीक है, वो is called attack continuum. Attack continuum क्या कि बिफोर, ड्यूरिंग एंड आफ्टर, ठीक है। सबसे बिफोर क्या कि डिस्कवर, एनफोर्स एंड हार्डन, क्या फायरवॉल यूज़ करेंगे, वीपीएन यूज़ करेंगे, यूटीएम करेंगे, नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल करेंगे, ठीक है, NAC and identity services use करेंगे, ठीक है, ये बिफोर है। During the attack next generation IPS होगी तो वो ब्लॉक करेगी web security, email security appliances, ये ड्यूरिंग द अटैक हो रहा है कि स्पैम ईमेल आया, ठीक है। और उसके बाद after the attack advance malware protection AMP retrospectively आपको बताएगा ये फाइल यहाँ यहाँ थी, फोरेंसिक एनालिसिस बहुत बहुत केस में, network behaviour analysis, behaviour change हो गया, ठीक है। और इन सब के साथ एक चीज़ जो सी पैरेलल चलती है, is called the visibility and context, ठीक है, कि आपको इस तमाम सिचुएशन के अंदर विजिबिलिटी नज़र आ रही है और कॉन्टेक्स्ट आपको समझ आ रहा हो कि कौन सी फाइल किस बंदे ने किस टाइम डाउनलोड की, जिसने ये सारा मसला किया, अटैक वेक्टर क्या था, कहाँ से घुसा बंदा, ठीक है। तो ये ये Sourcefire का अटैक कॉन्टिन्यूम था और ये सिस्को इस अटैक कॉन्टिन्यूम के अगेंस्ट अपनी तमाम प्रोडक्ट्स ये यू मैप करके दिखा रही होती है आपको। Nothing to do with the CCNA security, ठीक है। CCNA security सिर्फ मैंने आपको ये बताना था ये Sourcefire की प्रोडक्ट है, ये फायरवॉल है और ये ये काम करती है, दैट्स इट. ये थोड़ी एक्स्ट्रा होगी ये स्लाइड है बहुत सारी इसके अंदर, ठीक है। और Sourcefire के अंदर कनेक्शन कनेक्शन इवेंट है, ठीक है, डिस्कवरी इवेंट्स हैं जिसमें ओएस के बारे में इसे पता होता है, ठीक है, कॉन्टेक्स्ट अवेयरनेस है, क्लाइंट के ऊपर कौन कौन सी एप्लीकेशन सर्विसेज कौन कौन सी चल रही है, यूज़र नेम किससे लॉगिन हुआ हुआ है, इंट्रूजन इवेंट जिसे Snort रूल सेट कहते हैं ये लोग, ठीक है, impact source destination packet level क्या है, फाइल इवेंट कौन कौन से हैं, कोरिलेशन इवेंट कि white list black list compliance तो नहीं है, सिक्योरिटी इंटेलिजेंस इवेंट कि भाई पीछे से टेलोस टेलोस की जो हम हम बात करते हैं, ठीक है, ये टेलोस के अंदर पहले Snort की भी एक इसी तरह की सिक्योरिटी की टीम थी जो टेलोस में मर्ज हो गई है मेरे ख्याल में, ठीक है, कि आईटी रेपुटेशन कि अगर ये अटैक आ रहा है और ये आईपी जो है प्राइवेट आईपी एड्रेस है तो मैं इसके बारे में फिक्रमंद नहीं हूँ क्योंकि ये तो इंटरनल पैकेट ही है, ठीक है, मगर उसके अंदर भी कॉन्टेक्स्ट आ जाता है। अगर ये आईपी एड्रेस किसी ऐसे आईपी से आ रहा है जो हमने अभी पिछले चार घंटे से देख रहे हैं वो मलिशियस एक्टिविटी कर रहा है, तो फिर मेलवेयर इवेंट्स, ठीक है, एम से बहुत सारी चीज़ें इनको पता चल रही है, नेटवर्क फाइल ट्रेजेक्टरी, ठीक है, tracking of file as they traverse through the network, ठीक है, ये सारी चीज़ें Sourcefire के अंदर है। Sourcefire और टिपिकल आईपीएस, ये सिस्को की स्लाइड है तो मैं इसको इतना वो नहीं करता कि थ्रेट आपको दिखा रहा है, ठीक है, टिपिकल आईपीएस या टिपिकल नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल भी आपको बताती है कि अटैक है, एबनॉर्मेलिटी है, ठीक है। टिपिकल फायरवॉल इसके बाद आईपीएस जो है आपको इसके अलावा कुछ नहीं दिखाती, ठीक है, मगर नेक्स्ट जनरेशन आईपीएस ये लोग कहते हैं एज पर सिस्को, ठीक है, अगर आप यही मैकेफी की उठा के देख लें या चेक पॉइंट की या पालो ऑल्टो उठा के देख लेंगे तो वो कुछ और स्टोरी सुना रहे होंगे। पालो ऑल्टो खैर try to sell their firewall as an IPS which I totally disagree, ठीक है। वेब एप्लीकेशन चैट ईबे के बारे में अंडरस्टैंड करती है, ठीक है, HTTP traffic, file analysis. अब इसके बाद ये कहते हैं ये लोग ये चीज़ें जो सी है ना, ये चीज़ें बाकी आईपीएस नहीं कर सकती, ठीक है। I am not going to debate on it. Command and control services, client application, network services, router and switches, operating system, printer, VoIP, virtual machine, ये सारे के बारे में ये समझ सकती है। इस, इस चीज़ को हम नेटवर्क अवेयरनेस कहते हैं, ठीक है, रियल टाइम नेटवर्क अवेयरनेस, ठीक है। कौन कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है, ये किस चीज़ के ऊपर पड़ी हुई है, ईमेल किस किस्म की आई है, कहाँ से आई है, किस सोर्स से आई है, आईपी एड्रेस, आईपी रेपुटेशन का पार्ट है या नहीं, ठीक है। ये क्लेम करते हैं सिस्को कि Cisco Sourcefire next generation IPS can do all of them, और वाकई ये इत, इतना कुछ इसको पता होता है, उस बेस पे, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन की बेस पे ये डिसीजन करती है। Thank you very much. आज का topic Sourcefire, Firepower, Snort और um, क्या है, Firepower हो गया, Snort हो गया, Sourcefire हो गया, Firesight मैनेजर हो गया, ठीक है। खुश रहें, दुआ में याद रखिएगा, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।